हेलो फ्रेंड्स, मोस्ट welcome. मैं हूं नीना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको अपने वीडियो में राजपूती कुर्ती की कटिंग बताने वाली हूं। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें। अब देखिए, दो नाप मैंने लिख रखे हैं, लंबाई, सीना और साथ में चाहिए हमें शोल्डर, कंधा। तो ये तीन नाप से हमें कुर्ती की कटिंग करनी होती है। तो सबसे पहले लंबाई, चेस्ट और शोल्डर। कपड़ा जो है मेरे पास दो मीटर है, उसमें कुर्ती कांचली दोनों बनते हैं। ये डबल फोल्ड में कपड़ा है, उसको मैंने एक बार फोल्ड कर दिया है, यानी कि चार फोल्ड हो गया ये कपड़ा। इसका बॉर्डर और सेंटर वाला जो डिज़ाइन है उसको देख लें कि वो बराबर आ रही है या नहीं। अब देखिए, जितनी हमारी लंबाई होती है हमें वही एग्जैक्ट वापस लेनी होती है। जैसे सत्ताईस हमारी लंबाई है तो हम सत्ताईस का सत्ताईस लेंगे, क्योंकि जब मगजी आएगी तो उस हिसाब से ये वापस उतना का उतना बन जाएगा। जितना मार्जिन सिलाई में जाएगा उतनी वापस मगजी आ जाएगी। अब शोल्डर, शोल्डर है हमारे चौदह इंच, वैसे मगजी आती है लेकिन फिर भी पाव इंच यानी कि सवा सात इंच हम लेंगे इसका शोल्डर। आर्म होल आठ इंच और ये दे देंगे हम इसको गोलाई। अब देखिए हमारा चेस्ट है थर्टी सिक्स, वन फोर्थ होता है नौ, और अभी हमारे पास ये थोड़ा सा दस इंच से ज़्यादा, एक इंच से ज़्यादा मार्जिन वैसे रखते नहीं है कुर्ती कांचली में। तो और यहाँ से मैं लगा रही हूँ इसको नौ इंच पर निशान, जहाँ तक हमारी चाक खुली रहेगी। अब यहाँ से हमें इतना सा काटना है कि जो हमारी मगजी आए वो बाहर के साइड में उसका मुंह नहीं निकले। और अगर आप चाहें तो कमर पर आधा इंच का इस तरह का शेप भी दे सकते हैं। अब हम इसको खोल लेंगे और एक जो हिस्सा है नीचे वाला, ऊपर में डिज़ाइन बनी है तो एक हिस्सा जो बैक वाला है ये कट का निशान लगा देते हैं, मगजी के लिए काम आएगा। और इसे हम हटा लेते हैं। सिर्फ आगे वाले हिस्से को हमने वापस से डबल फोल्ड किया है। अब कटिंग करना है हमें गला, तो ये गले की लंबाई ले रही हूँ मैं साढ़े नौ इंच। अब देखिए साढ़े चार इंच पर मैंने एक निशान लगाया है, एक चौकोर डब्बा बनाना है हमें साढ़े चार इंच से।
अब यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे तीन इंच पर और यहाँ पर दो इंच पर और इसको हम मिला लेंगे। और उसके बाद नीचे जो तीन इंच पर निशान लगाया है वहाँ से हमें देनी है गोलाई। ये गला कटिंग हो जाएगा। अब आधा इंच हमें आर्म होल पर ढाल देनी है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जरूर लाइक और शेयर कर दें। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। Thanks for watching.